कि सराज आपने विजिट किया है क्या यहां डारेक्शन दिया और क्या निर्देश दिया है कि जब से पूराना का तंकर पूरे विश्व में आया है तो उससे भारत भी उत्तरप्रदी की सबी लोग अफेक्टिड है लेकिन उसके कारण जो अन्य मरीज है जो अन्य रोगी है जिनको आवेशक्त इलाज की आवेशक्ता है वो वो सेवाय लोगों को मिल रही है या नहीं मिल नहीं है केवल यह देखने के लिए मैं यहां पर 80 मरीज इस समय भरती है जिसमें से करीब मेरी 40-50 लोगों से भेड़ी है उसमें से एक में भी यह लिए कि उसका इलाज ठीच्चन नहीं हो रहा है तो इसके लिए यहां कि मैं डॉक्टर्स को सादुबाद देता हूं मैं तुरंत जो मरीज आज ही आए हैं उन सब से मिला उनमें से प्रतेग में यह कहा है कि उन्हें आते के साथ ही इलाज मिला किसी को गुलकोस की बोदर चड़ रही थी एक चोटा बच्चा था उसका मूँ में चोट आरीजी खून आरा था यह लिया हुआ कहीं से तो उस बच्चे से भी मैं पूछा उसकी मां से भी पूछा तो इलाज सब का चल रहा है यह जितने भी जो छोटे बच्चे उन्हें दूर मिल रहा है जो चाद रहे हैं वो प्रति दिन बगली जा रहे हैं तो एक तरीकेसे जो सामान में सेवाएं वो शुरू है छे से जादे लोगों का सुबह से एक्सरे भी हुआ है यह पैसलोजी के अंदर टेस्ट भी हुआ है लेकिन कर यही पैसलोजी के काफी काम सेटेडे में और यह फ्राइडे में बहुत जादे हुए है वो फिकर भी उन्हाने मेरे को दीती तो यहां पर आने का सब्सक्राइब यही था कि जो समन्ने सेवा हैं वो किस अब तक शुरू है तर गंडगी को लेकर आपने काफी गंडगी के लेकर क और उसके लिए मैंने उन्हें अजन्देशित किया है तो में अबीद है कि आज इसका प्रेणाम भी नजर आएगा और आगे से शायद कीमो साथ से और डॉक्टरों से मेरी बात ही है इस तरह की कोई शिकायत आगे से आप लोगों को या मुझे या किसी जल्टा के लोगों क दो समस्या है सर एक तो यहां जो डाक्टरों को रखने की बात है जो इलाज करते हैं कोरोना पेशेंट लोगों का उनको रहने की कोई विवस्ता नहीं है वो इधर उधर रहते हैं और वहां उनको रोका राका जाता है इसको लेकर कोई विवस्ता नहीं यहां जो सरकारी यहाड़ा सम्भीदागर्मई और दो ब्लड बैंक में रखे गैं जिनका अधिकार नहीं इसको लेकर क्या कोई जानकारी आप लोगों के पार बेरे मेरे व्यक्तिक में इनकारी में आप ने कहतीक है लेकर कि जानकारी लेकर कि इसको चिंटा करूँ